आज एक बहुत सुन्दर सी चीज सीखी चानक के कहते हैं कि life के अंदर जो learnings होती है वो पहली learning वो होती है जो हमें teachers या हमारी books देती है दूसरे type की learning वो होती है जो हम खुद explore करके चीजे सीखते है तीसरे टाइब की लर्णिंग वो होती है जो हम अटने आसपास के लोगों से सीखते हैं इसलिए का जाता है कि लाइफ के अंदर हर व्यक्ति हमें कुछ न कुछ जरूर सिखा देता है और चौते टाइब की लर्निंग होती है जो हम टाइम के साथ, पेशन्स के साथ सीखते हैं इसलिए जो experience हमें टाइम के साथ मिलता है वो बहुत ज़रूरी होता है अब जैसे एक पेड को बड़े होने के लिए उसकी seed अच्छी होनी चाहिए उसके आसपास की soil अच्छी होनी चाहिए, उसका gardener अच्छा होना चाहिए और उसे time चाहिए वैसे भी हमें लाइफ में बड़े होने के लिए, successful होने के लिए इन चारो तरीके की learning की ज़रूरत है आज के लिए इतना ही मिलते हैं एक्स वीडियो में चलते हैं आज के लिए एक्स वीडियो में चाहिए